उत्पादन को बढ़ाने में फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड के अत्यधिक उपयोग ने कई बुरे परिणाम हमारे भविष्य पर डाल दिए हैं और आज वो धीरे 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 नजर के सामने दिखाई पड़ते हैं। उसने भूमि की उर्वरकता को उर्वरकता को कम किया है, लैंड की फर्टिलि-, फर्टिलिटी को कम किया है, भूमि को प्रदूषित किया है, पानी को प्रदूषित किया है और ज्यादा फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स के उपयोग वाले अन्न के कारण मानव शरीर कई प्रकार के रोगों से ग्रसित भी हुआ है। मैं देश के सभी राज्यों का भ्रमण जब संगठना का मेरा पार्टी का अध्यक्ष था तब करता था। कई राज्यों से बड़े शहरों की ओर ट्रेन जाती है, वो ट्रेन का नाम कैंसर ट्रेन रखा है। ये हमारी अपने आप में आंख खोलने के लिए बहुत महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि कई राज्यों में फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड का उपयोग इतना ज्यादा बढ़ गया कि फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड से ज्यादा उपयोग किए हुए अन्न के खाने के कारण मानव शरीर कैंसर से ग्रसित हुआ। ये तो सबसे बड़ा नुकसान है। इसके साथ-साथ Diabetes, बीपी, ब्रेन स्ट्रोक, कई सारी बीमारियां धीरे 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 नजर आने लगी हैं। इसलिए प्रधानमंत्री जी ने देश भर के किसानों का आह्वान किया है कि हम प्राकृतिक खेती की ओर जाएं। और इस देश में कुछ ऐसे प्रयोग हुए जिसने इस मिथक को तोड़ दिया है कि प्राकृ-, प्राकृतिक खेती अपनाने से उत्पादन कम होता है। हमारे गुजरात के राज्यपाल हैं आचार्य जी ने ढेर सारे प्रयोग अपने हरियाणा के फार्म पर करे हैं, जिसमें न केवल प्राकृतिक खेती से भूमि की गुणवत्ता में सुधार हुआ है, परंतु साथ में उत्पादन भी बढ़ाकर उन्होंने दिखाया है और सिर्फ एक गाय से 21 एकड़ खेती करने का प्रयोग करा। और मुझे आनंद है कि विगत 5-6 साल में देश में लाखों किसानों ने इसको अपनाया है, स्वीकारा है।